नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में और मैं हूं रमेश सिंह। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि google family link जो google का एक प्रोडक्ट है उसका यूज़ आप कैसे कर सकते हैं अपने बच्चों पर, या फिर कोई भी ऐसा एंड्रॉयड यूज़र जो एमेच्योर है और जिसकी आप केयर करते हैं उसके फ़ोन को आप अपने फ़ोन से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों, अगर आप अपने चाइल्ड टीनेजर के फ़ोन में उनकी एक्टिविटी पर नज़र रखना चाहते हैं और उनके एंड्रॉयड फ़ोन को अपने फ़ोन से कंट्रोल करना चाहते हैं तो इस वीडियो में बताए गए इजी स्टेप्स को फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं google family link का यूज़ कैसे करते हैं parental control करने के लिए। तो दोस्तों, google family link use करने के लिए अपने बच्चे के फ़ोन को अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इस तरह से google family link ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और ठीक इसी प्रकार से आपको अपने चाइल्ड के फ़ोन में भी google की एक दूसरी application family link and child teen को इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले यहाँ पर अपने फ़ोन में installed google family link app को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज, यहाँ पर आपको बॉटम साइड में इस एरो आइकन पर क्लिक करके बॉटम साइड में आना है और गेट स्टार्टेड के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने एक पॉपअप ओपन होगा। तो गाइज, इसमें आपको अपना google अकाउंट सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करते ही नेक्स्ट इंटरफेस में आपसे पूछा जाएगा कि इस फ़ोन को यूज़ कौन करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पेरेंट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अब नेक्स्ट इंटरफेस में आपसे ये सुनिश्चित करने के लिए कहा जाएगा कि जिस फ़ोन को आप कंट्रोल करना चाहते हैं वो आपके पास ही है, क्योंकि जब तक आपके चाइल्ड का फ़ोन आपके पास नहीं होगा आप उसमें parental control सेटिंग को इनेबल नहीं कर सकते हैं। इसलिए जिस फ़ोन को आप सुपरवाइज करना चाहते हैं वो भी आपके पास ही होना चाहिए। सो अगर चाइल्ड एंड टीन वाला फ़ोन आपके पास है तो यहाँ पर आपको बॉटम राइट कॉर्नर में नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा उसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपके चाइल्ड का google अकाउंट है या नहीं। तो गाइज, यहाँ पर आपको बॉटम राइट कॉर्नर में येस ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि अगर आपके चाइल्ड का google अकाउंट नहीं है तो आप इस सर्विस का यूज़ नहीं कर पाएंगे। इसलिए मेक श्योर कि आपके चाइल्ड ने अपने फ़ोन में अपनी google आईडी से लॉगिन किया है। इसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है और थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप google का ये ऑप्शन देख सकते हैं। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और नेक्स्ट इंटरफेस में parental controls के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस में इस तरह से कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज, यहाँ पर आपको बॉटम राइट कॉर्नर में गेट स्टार्टेड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से आपके सामने who will be using this device का ऑप्शन आएगा। तो गाइज, यहाँ पर आपको पेरेंट ऑप्शन पर एक बार फिर से क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपने चाइल्ड के फ़ोन में installed family link child and teen app को ओपन करना है। इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको बॉटम राइट कॉर्नर में नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपके चाइल्ड की google आईडी आपके सामने आएगी। तो गाइज आपको इसे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करते ही इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में पेरेंट अकाउंट एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको इस बॉक्स में इस तरह से अपनी ईमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर एंटर करना है और नेक्स्ट के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में आपकी google आईडी का पासवर्ड पूछा जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने google अकाउंट का पासवर्ड एंटर करना है और नेक्स्ट के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में आपके google अकाउंट को वेरीफाई करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइज अगर आपके पास सिक्योरिटी की नहीं है तो यहाँ पर आपको ट्राई अनदर वे के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने अकाउंट वेरिफिकेशन के अलग अलग ऑप्शंस आएंगे। तो गाइस इनमें से आप कोई भी एक सिक्योरिटी ऑप्शन सेलेक्ट करके अपने अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आप यहाँ पर tap yes on your phone और टैबलेट के इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो इस तरह से चाइल्ड के डिवाइस में एक सिक्योरिटी नंबर आएगा और आपके डिवाइस में आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप साइन इन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने डिवाइस में यस it's me option पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके फ़ोन में कुछ नंबर्स वेरीफाई करने के लिए आएंगे। तो गाइज इनमें से आपको अपने चाइल्ड के फ़ोन में आए सिक्योरिटी नंबर पर टैप करना है। जैसे आप टैप करेंगे चाइल्ड के डिवाइस में आपका google अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। अब चाइल्ड डिवाइस में आपको बॉटम साइड में आना है और इस बॉक्स में आपको चाइल्ड का google पासवर्ड एंटर करना है। एंटर करने के बाद एग्री के इस बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा उसमें आपको बॉटम राइट कॉर्नर में एक्टिवेट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद अकाउंट लिंकिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और इस प्रोसेस में थोड़ा टाइम लग सकता है, इसलिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है और जैसे ही लिंकिंग प्रोसेस फिनिश हो जाएगा इस तरह से आपका चाइल्ड का जो google अकाउंट है वो आपके अकाउंट से लिंक हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको अपने डिवाइस में डन के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके चाइल्ड या टीनेजर का अकाउंट आपके google अकाउंट से कनेक्ट हो जाएगा और अब आप अपने फ़ोन से ही अपने चाइल्ड का फ़ोन कंट्रोल कर सकते हैं, उसका सुपरविज़न कर सकते हैं। यानी कि आपके चाइल्ड के फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशंस हैं उन्हें आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उनकी परमिशंस को अपने अकॉर्डिंग अलाउ और डिसअलाउ कर सकते हैं। यहाँ तक कि जब चाहें आप अपने चाइल्ड के डिवाइस में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं और जब चाहें वापस अनहाइड कर सकते हैं। अपने डिवाइस में Google family link app open करके आप सेटिंग सेक्शन में मैनेज के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने कंटेंट फिल्टर और अकाउंट सेटिंग के अलग अलग ऑप्शंस आएंगे। तो गाइज यहाँ से आप Google Play Store, YouTube, Chrome और google सर्च को अपने चाइल्ड के डिवाइस में अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर google प्ले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में आपके सामने आपके चाइल्ड के डिवाइस में प्ले स्टोर को कस्टमाइज़ करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइज़ यहाँ पर रिक्वायर अप्रूवल फॉर ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में कुछ ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइज़ यहाँ पर अगर इस तरह से only in app purchases option selected है तो प्ले स्टोर से जब भी आपका चाइल्ड कुछ परचेज करेगा तो उसके लिए आपके अप्रूवल की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि आपके चाइल्ड की सभी परचेजेस पर आपकी अप्रूवल की ज़रूरत हो तो यहाँ पर ऑल कंटेंट ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप यूट्यूब ऑप्शन पर क्लिक करके यूट्यूब पर रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं। अगर आप इस टॉगल बटन को इनेबल कर देंगे तो जब भी आपका चाइल्ड अपने डिवाइस में यूट्यूब यूज़ करेगा तो उसे यूट्यूब ब्राउजिंग करते टाइम मैच्योर और इनअप्रोप्रिएट कंटेंट शो नहीं होंगे। हालांकि इससे 100% फिल्टर तो नहीं लगता है, लेकिन 80 से 90% तक जो गलत कंटेंट्स होंगे वो हाइड हो जाएंगे। इसके बाद google क्रोम ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, इस तरह से आपके सामने आपके चाइल्ड के google क्रोम में अलग-अलग साइट्स को डिसअलाउ और अलाउ करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप इस तरह से ओनली अलाउ अप्रूव्ड साइट्स के इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके और फिर मैनेज साइट्स ऑप्शन पर क्लिक करके जितनी भी साइट्स को अलाउ करेंगे सिर्फ वही साइट्स आपका चाइल्ड अपने google क्रोम में ओपन कर पाएगा। अगर आप सभी साइट्स को अलाउ करना चाहते हैं तो टॉप साइड में अलाउ ऑल साइट्स ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद google सर्च ऑप्शन पर क्लिक करके आप सेफ सर्च ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं, जिसके बाद google सर्च में गलत कंटेंट्स फिल्टर हो जाएंगे। इसके अलावा पर्सनल रिजल्ट्स और अकाउंट डेटा सेटिंग भी आप यहां से कर सकते हैं। इसके बाद अपने चाइल्ड के डिवाइस को कंट्रोल करने के कई ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो गाइस इन सभी ऑप्शंस को आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों आप अपने चाइल्ड के डिवाइस में किसी भी एप्लीकेशन को डिसेबल करना चाहते हैं या फिर उसमें टाइम लिमिट सेट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको मोर के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके चाइल्ड के डिवाइस के सभी अलग-अलग एप्लीकेशंस आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइस मान लीजिए अगर आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को अपने चाइल्ड डिवाइस से हाइड करना है तो इस तरह से आपको यूट्यूब के सामने वाले आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद कुछ ऑप्शंस आपके सामने आएंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको ब्लॉक ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद इस तरह से आपके चाइल्ड के डिवाइस से यूट्यूब एप्लीकेशन हाइड हो जाएगी। हालांकि यहाँ से आप कभी भी यूट्यूब एप्लीकेशन को वापस अनब्लॉक कर सकते हैं, वापस अनहाइड कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको अपने चाइल्ड के डिवाइस में व्हाट्सएप के लिए लिमिट सेट करनी है तो व्हाट्सएप मैसेंजर ऑप्शन के सामने आपको ऑप्शन पर क्लिक करके सेट लिमिट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा। तो इसमें आप अपने अकॉर्डिंग जो भी टाइम सेट करेंगे सिर्फ उतने ही टाइम तक आपका चाइल्ड अपने डिवाइस में व्हाट्सएप का यूज़ कर सकता है। उस टाइम लिमिट के बाद आपके चाइल्ड के डिवाइस में व्हाट्सएप ब्लॉक हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप डेली लिमिट भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर एडिट लिमिट्स के इस ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने डेली लिमिट सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइज यहाँ से आप डेली लिमिट शेड्यूल को ऑन ऑफ कर सकते हैं और हफ्ते के सातों दिनों में अलग-अलग लिमिट सेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको मंडे को एक घंटे की लिमिट देनी है तो इस तरह से आपको मंडे ऑप्शन पर क्लिक करके प्लस माइनस के ऑप्शन के थ्रू आप वन आवर ऑप्शन को सेट कर सकते हैं। इसी तरह से आप अलग-अलग डेज के सामने चेक बॉक्स पर टिक करके उनकी डेली लिमिट टाइम सेट कर सकते हैं। जो भी डेली लिमिट टाइम आप यहाँ से सेट करेंगे उसके बाद सिर्फ उतने ही टाइम तक आपका चाइल्ड फ़ोन यूज़ कर सकता है, उसके बाद फ़ोन लॉक हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप बेड टाइम सेट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से ईजिली कर सकते हैं। यहाँ पर बेड टाइम के टैब पर क्लिक करके आप अपने चाइल्ड के लिए बेड टाइम सेट कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी टाइम आप इस तरह से सेलेक्ट करेंगे, जो भी इस तरह से आप लॉक टाइम और अनलॉक टाइम को यहाँ पर सेट करेंगे, उस टाइम पे आपके चाइल्ड का जो डिवाइस है वो लॉक हो जाएगा और वो किसी भी तरह की एक्टिविटी अपने फ़ोन में नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप हफ्ते के सातों दिनों में अलग-अलग बेड टाइम सेट कर सकते हैं या फिर एक ही बेड टाइम सभी दिनों के लिए सेट कर सकते हैं। फाइनली सेटिंग सेव करने के लिए टॉप राइट कॉर्नर में सेव ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके अलावा भी दोस्तों यहाँ पर आपको कई अलग-अलग ऑप्शंस मिलते हैं जिनके थ्रू आप अपने चाइल्ड के डिवाइस को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उसे कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको इंस्टेंटली अपने चाइल्ड के डिवाइस को लॉक करना है तो यहाँ पर आपको लॉक नाउ के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके चाइल्ड का डिवाइस इस तरह से लॉक हो जाएगा और वो अपने फ़ोन का यूज़ नहीं कर पाएगा। हालांकि आप अपने फ़ोन में अनलॉक के इस ऑप्शन पर क्लिक करके कभी भी अपने चाइल्ड का फ़ोन वापस अनलॉक कर सकते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारी अलग-अलग यूज़फुल सेटिंग्स मिलती है जिन्हें आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं और अपने चाइल्ड के फ़ोन को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए दूसरी वीडियो में हम पूरी डिटेल में जानेंगे। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।